छछूंदर के सिर पे चमेली का तेल। तो साथियों, चमेली का तेल छछूंदर के सिर पे ही क्यों? नमस्ते साथियों, आपने बचपन से बहुत सारे ऐसे मुहावरे और कहावतें तो सुनी ही होगी, जिनका इस्तेमाल हम लोग खूब धड़ल्ले से करते भी हैं, लेकिन क्या इसके पीछे का लॉजिक जानते हैं आप? नहीं ना। तो चलिए ऐसे कई मुहावरों में से एक मुहावरा छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल पर चर्चा करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि आखिर चमेली के तेल का छछूंदर से नाता ही क्या है? चमेली का तेल छछूंदर के ही सिर पर क्यों? क्या कोई और जानवर नहीं मिला हमारे बुजुर्गों को, जो चमेली का तेल छछूंदर के सिर पर ही डाल दिया? तो साथियों, आइए जान लेते हैं कि इसके पीछे क्या लॉजिक है। साथियों, छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल की कहावत लगभग हर बोली भाषा में इस्तेमाल की जाती है। आपने शायद कभी सोचने की कोशिश भी नहीं की होगी कि आखिर ऐसी कहावतें बनाई क्यों गईं। आइए आज हम आपको इसी के बारे में कुछ बताने की कोशिश करते हैं। इसके बारे में इंटरनेट पर भी कई लोगों द्वारा सवाल पूछा गया है, लेकिन इसका सही जवाब शायद ही किसी को पता होगा। साथियों, इस कहावत के बनने के पीछे एक बेहद खास कारण है। इसे आप फैक्ट कहें या कुछ और, परंतु लॉजिक ये है कि छछूंदर एक ऐसा जीव है जो सुरक्षित रहने और दुश्मन से बचने के लिए अपने शरीर से बहुत ही अजीब सी दुर्गंध वाला बदबूदार पदार्थ छोड़ता है। उस बदबू की वजह से लगभग सभी जीव इससे घृणा करती है। वहीं चमेली ऐसा फूल है जिसमें से तेज खुशबू आती है और इसे अच्छे कामों में इस्तेमाल किया जाता है। ये दोनों एक दूसरे के उलट हैं। यही कारण है कि ये कहावत बनाई गई होगी, जिसका मतलब होता है किसी अयोग्य आदमी को बहुमूल्य चीज का मिल जाना। छछूंदर एक ऐसा गंदा जानवर होता है जिसकी बदबू की वजह से मांसाहारी जानवर तक इसका शिकार नहीं करते। इसका मांस खाना किसी को पसंद नहीं होता। प्रकृति में केवल उल्लू ही एक ऐसा प्राणी है जो छछूंदर के मांस को पचा सकता है। यही वजह है कि इसके पास कीमती वस्तु का होना शोभा नहीं दे सकता, क्योंकि इसकी बदबू उसे भी गंदा बना देती है। ठीक ऐसे ही अगर किसी अयोग्य व्यक्ति को कोई कीमती चीज मिल जाए तो झट मुंह से निकल ही जाता है।
छछूंदर के सिर पर चमेली का तेल। तो साथियों, ये था एक मुहावरे का एक फैक्ट। आपको कैसा लगा? कमेंट करके बताइएगा। आपके मन में भी कोई सवाल हो तो बेहिचक पूछिए, हम जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक तथा शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य रोचक विषय के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।